प्रश्न नंबर एक, राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करने वाला पहला भारतीय शासक था। A Alauddin Khilji, B Firoz Shah Tughlaq, C Akbar, D Aurangzeb. इसका सही उत्तर है option B Firoz Shah Tughlaq. Firoz Shah Tughlaq तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी सरकारी राज्य खर्च पर मुस्लिमों के लिए मक्का मदीना की हज यात्रा की व्यवस्था करने वाला प्रथम भारतीय शासक था। फिरोज ने हिंदुओं को जिम्मी इस्लाम स्वीकार न करने वाले कहा तथा हिंदू ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगा दिया। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित में से दिल्ली का कौन पहला सुल्तान था जिसने होली के उत्सव में भाग लिया? Option A Alauddin Khilji, B Mubarak Shah Khilji, C Muhammad bin Tughlaq, D Firoz Shah Tughlaq. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मोहम्मद बिन तुगलक। दिल्ली सल्तनत में मोहम्मद बिन तुगलक प्रथम सुल्तान था जो हिंदुओं के त्योहारों मुख्यतः होली में भाग लेता था। उसने गैर तुर्कों और भारतीय मुसलमानों को भी सरकारी पदों पर नियुक्त किया। प्रश्न नंबर तीन, भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा टोकन करेंसी का प्रचलन किया था। ऑप्शन ए इल्तुतमिश ने, बी अलाउद्दीन खिलजी ने, सी मोहम्मद बिन तुगलक ने, डी शेर शाह सूरी ने। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मोहम्मद बिन तुगलक ने। भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन तेरह सौ उनतीस तीस ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक ने किया था। बर्नी के अनुसार खजाने में धन की कमी और साम्राज्य विस्तार की नीति को कार्य रूप में परिणत करने के कारण मोहम्मद बिन तुगलक को सांकेतिक मुद्रा चलानी पड़ी। जबकि आधुनिक इतिहासकारों का कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में चांदी के अभाव के कारण इसका प्रचलन किया गया। प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में से किस शासक ने दीवाने अमीर कोही विभाग की स्थापना की थी? Option A Balban, B Alauddin Khilji, C Muhammad bin Tughlaq, D Firoz Shah Tughlaq. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मोहम्मद बिन तुगलक। आप देख सकते हैं ये प्रश्न कितना इंपॉर्टेंट है, कितने दफा आ चुका है। इसका आंसर है मोहम्मद बिन तुगलक। प्रश्न नंबर पाँच, मूर देश का यात्री इब्नी बतूता किसके शासनकाल में भारत आया? Option A Muhammad bin Tughlaq, B Babur, C Akbar, D Mahmud Ghaznavi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मोहम्मद बिन तुगलक। मोरक्को वासी इब्नी बतूता जिसने उत्तरी अफ्रीका से अपनी यात्रा प्रारंभ की और तेरह सौ चौंतीस ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में दिल्ली पहुंचा। यहाँ वे दिल्ली के काजी नियुक्त किए गए, जो लगभग आठ वर्षों तक इस पद पर रहे तथा यह मोहम्मद बिन तुगलक के दूत के रूप में चीन भी गए रेहला इब्नी बतूता की एक रचना है। प्रश्न नंबर छः, किसने कहा था कि अभी दिल्ली दूर है? Option A Amir Khusro, B Nizamuddin Auliya, C Firoz Tughlaq, D Sheikh Salim Chishti. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी निजामुद्दीन औलिया। दिल्ली सल्तनत के शासक गियासुद्दीन तुगलक तथा शेख निजामुद्दीन औलिया में मतभेद था। इब्नी बतूता के अनुसार जब सुल्तान गियासुद्दीन बंगाल में था, तभी उसे उलूग खां के व्यवहार के चिंताजनक समाचार प्राप्त हुआ। उसे सूचना मिली कि वह अपने समर्थकों की संख्या बढ़ा रहा है और शेख निजामुद्दीन औलिया का शिष्य बन गया है। उस शेख से सुल्तान के संबंध अच्छे न थे। सुल्तान ने उलूग खान और निजामुद्दीन औलिया को दिल्ली पहुंचने पर दंड देने की धमकी दी, जिसके बारे में औलिया ने कहा कि दिल्ली अभी बहुत दूर है। प्रश्न नंबर सात, सर्व कर लगाया जाता है व्यापार कर, बी सिंचाई कर, सी मुसलमानों पर, डी उद्योग कर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सिंचाई कर यानी इरिगेशन टैक्स। सर्वप्रथम फिरोज शाह तुगलक ने सिंचाई पर कर लगाया था, जो हक ए सर्व के रूप में जाना जाता था। यह सिंचित भूमि के उत्पादन का एक बटा दसवां भाग था। प्रश्न नंबर आठ, गुलाम का गुलाम किसे कहा गया था? Option A Muhammad Ghori, B Qutubuddin Aibak, C Balban, D Iltutmish. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इल्तुतमिश। गुलाम का गुलाम इल्तुतमिश को कहा जाता है क्योंकि मोहम्मद गोरी के गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक ने इल्तुतमिश को खरीदा था। प्रश्न नंबर नौ, निम्नलिखित में से किसने तुर्काने चिहलगानी का गठन किया था? Option A Qutubuddin Aibak, B Iltutmish, C Balban, D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी इल्तुतमिश। विरोधी सरदारों को नियंत्रित करने के लिए इल्तुतमिश ने अपने वफादार गुलाम अमीरों के एक दल का गठन किया, जिसे तुर्काने चिहलगानी या चालीसा चालीस अमीरों का समूह कहा जाता था, जिसका अंत दिल्ली सल्तनत के सुल्तान बलबन ने किया। प्रश्न नंबर दस, निम्नलिखित में से किसने भारत में प्रसिद्ध फारसी त्यौहार नवरोज को आरंभ करवाया? A Balban, B Iltutmish, C Firoz Tughlaq, D Alauddin Khilji. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बलबन। इसका उत्तर है बलबन। प्रश्न नंबर ग्यारह, तबकाते नासरी के लेखक हैं? A Minhaj us Siraj, B Ziauddin Barani, C Amir Khusro, D Mehdi Hussain. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मिन्हाज उस सिराज। आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कितनी दफ़ा एग्जाम में आ चुका है ये।
तबकात नासिरी मिन्हाजुस सिराज की रचना है। उसने अपनी यह रचना सुल्तान नसीरुद्दीन महमूद को समर्पित की थी। उन्होंने अपनी रचना में आदि से आरंभ करके नसीरुद्दीन महमूद के शासनकाल के चौदहवें वर्ष तक ले आए। यह रचना तेईस तबकों में विभक्त है, जिसमें वे विभिन्न क्षेत्रों के विभिन्न राजवंशों का अलग अलग विवेचन करते हैं।